एक टीचर बच्चों के लिए बोट पर 6 का पहाडा लिख रहे थे पूरा पहाडा सही लिख रहे थे लिकिन जब वो लिखते लिखते लास पर पहुँचे है तो उन्होंने 6 गुना 10 को 61 लिख दिया अभी वो लिखकर ठीक से मुड़े भी नहीं थे कि सारे बच्चों ने जोड़ जोड़ से हसना शुरू कर दिया और बोले सर जी 6 गुना 10 को 60 होता है आपने 60 लिख दिया आपको ये भी नहीं पता हमें क्या पढ़ाओगे आप तो टीचर मुस्कुराए और बोले मैंने 9 जगा सही लिखा आपने मुझे एप्लिसेट नहीं किया मेरी तारीफ नहीं की लेकिन एक जगा मुझसे गलती हो गई तो आपने मेरा मजाख उड़ाना शुरू कर दिया मुझे क्रिटिसाइज करना टोपना शुरू कर दिया यही दुनिया की सच्चाई है दोस्तों हम दूसरों के लिए कितना कुछ कर जाते हैं शुरू से अच्छा करते आते हैं अच्छा सोचते हैं लेकिन अगर हमसे एक गलती हो जाए तो हमें फौरान नीचे दिखा दिया जाता है बुरा भला न जाने क्या क्या कह दिया जाता है तो इन चीजों को कृटिजम समझने के बजाए समाच का आइना समझिये और अपने जिंदेगी में आगे बढ़िये